गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो रेगुलर करंट अफेयर्स और एग्जाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम 3 मई 2024 के करंट अफेयर्स देखेंगे। हाल ही में नॉर्वेजियन पोलर इंस्टीट्यूट के एक शोधकर्ता क्रिश्चियन लिडरसन ने स्वालबार्ड द्वीप समूह के होपेन द्वीप पर बर्ड फ्लू से मरने वाले वॉलरस के पहले मामले की सूचना दी है। तो एक वॉलरस देखिए एक एनिमल होता है, स्पेशली मैमल है, यानी स्तनपायी होता है, और ये आपको इस द्वीप समूह पर देखने के लिए मिलेगा। बात करें अगर स्वालबार्ड द्वीप समूह की तो ये नॉर्वे के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो नॉर्वे का जो आपका मेन देश है और जो आपका आर्कटिक ओशन या आर्कटिक महासागर है उसके बीच में ये पड़ता है। वो मैं अभी आपको मैप में भी दिखा दूंगा। तो वहां पर ये जो जानवर पाया जाता है इसकी पहली मौत की पुष्टि हो गई है। टोटल 6 यहां पर वॉलरस की डेथ हुई है। किससे? बर्ड फ्लू से। बर्ड फ्लू को आप एच फाइव एन वन के नाम से भी जानते हैं, इस नाम से बहुत फेमस है ये। अगर बात करें इसके कुछ और वेरिएंट भी होते हैं, H five N six, H five N eight. मुख्य रूप से वैसे ये पक्षियों को प्रभावित करता है, इसीलिए इसको एवियन इन्फ्लुएंजा भी बोला जाता है। ठीक है, एवियन इन्फ्लुएंजा। लेकिन ये ह्यूमंस को भी इंपैक्ट कभी-कभी कर देता है और जानवरों को भी इंपैक्ट कर देता है। इसके अलावा अगर बात करें बर्ड फ्लू की, बर्ड फ्लू से लगातार देखेंगे आप अलग-अलग देशों में मौतें होती रहती हैं। इस वजह से बर्ड फ्लू और स्वाइन, स्वाइन फ्लू ये दोनों लगातार चर्चा में रहते हैं। स्वाइन फ्लू से अभी नागालैंड में भी कुछ डेथ हो रही थी, इसलिए वो चर्चा में बना हुआ था। अगर बात करें स्वालबार्ड की, तो स्वालबार्ड आर्कटिक महासागर में स्थित एक सुदूर द्वीप समूह है जो नॉर्वे और उत्तरी ध्रुव के बीच स्थित है। तो देखिए ये होता है आपका वॉलरस जो जानवर है ये, इसकी अभी मौत हुई है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये है नॉर्वे और ये है आपका स्वालबार्ड, और यहाँ पर आपका पड़ता है नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव, और ये स्वालबार्ड द्वीप समूह है। तो इसमें अलग-अलग द्वीप समूह है। इसमें देखिए जो सबसे बड़ा आइलैंड है वो है इट्स स्पिट्सबर्जन, ये इस पूरे द्वीप समूह का सबसे बड़ा आइलैंड है। और अगर बात करें आर्कटिक की तो भारत का एकमात्र यहां पर रिसर्च स्टेशन है जिसका नाम है हिमाद्री। ठीक है, 2008 से ये ऑपरेट यहां पर कर रहा है, आर्कटिक में अपनी रिसर्च कर रहा है। इसके अलावा बात करें भारत की, यहां पर एक अंडर वाटर, ठीक है, अंडर वाटर ऑब्जर्वेटरी या वेधशाला भी है, माफ कीजिए, ऑब्जर्वेटरी, इसका नाम है इंड आर्क, यानी इंडिया और ये आर्कटिक ओशन से मिलकर बना है। तो दो चीजें यहां पर याद रखिएगा, इंडिया का जो रिसर्च स्टेशन है आर्कटिक में उसको बोला जाता है हिमाद्री, 2008 से काम कर रहा है। और एक यहां पर अंडर वाटर ऑब्जर्वेटरी भी इंडिया ने बनाई है जिसका नाम है इंड आर्क, 2014 से ये ऑपरेट कर रही है।
और जो मैंने आपको बताया जो हिमाद्री रिसर्च स्टेशन है ये आपके सबसे बड़े आइलैंड स्पिट्सबर्जन पर ही स्थित है, इसको भी याद रखिएगा। तो आर्कटिक से देखिए प्रश्न पूछता रहता है। एक मैं आपको होमवर्क देता हूं, आप ये जरूर देखिएगा, जो आर्कटिक वृत्त है जो साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश है, नॉर्थ लैटिट्यूड है, ये किन किन देशों से होकर गुजरता है। टोटल आठ कंट्री से होकर ये गुजरता है। तो इसको आप जरूर एक बार देखिएगा, क्योंकि ये प्रश्न पूछता रहता है कि आर्कटिक वृत्त कौन कौन से देशों से होकर गुजरता है। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसको आप होमवर्क के रूप में देखिएगा। आगे चलते हैं। भारत और क्रोएशिया ने नई दिल्ली में अपना ग्यारहवां विदेश कार्यालय परामर्श आयोजित किया। इसको फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशंस बोला जाता है। तो अभी हाल ही में ये इन्होंने आयोजित किया था। इसके पहले देखिए इसी तरीके का कंसल्टेशन अफ्रीका का एक देश है जिसको कैप वर्दे, कैप वर्दे या काबो वर्दे भी बोला जाता है। अगर आप अफ्रीका का मैप देखेंगे, अफ्रीका के मैप के जो वेस्ट वाला एरिया है जहां मॉरिटेनिया देश है, सेनेगल है, उससे थोड़ा सा दूर आपको एक आइलैंड टाइप का दिखाई देगा अटलांटिक महासागर में, वहां पर ये कैप वर्डे या काबो वर्डे स्थित है। उसके साथ भी भारत ने पहला, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पहला फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशन या विदेश कार्यालय परामर्श आयोजित किया था। तो ये दो आप याद रखिएगा। अभी क्रोएशिया के साथ हुआ है, इससे पहले मार्च की ये न्यूज है, मार्च में केप वर्दे या काबो वर्दे के साथ हुआ था, जो अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। बात करें अगर क्रोएशिया की, इसकी जो कैपिटल है वो है ज़गरेब, ठीक है, ज़गरेब। और देखिए बात करें, ये भी काफी चर्चा में रहा था, 2023 में क्रोएशिया ने यूरो को मुद्रा अपना लिया था, ठीक है। तो 1 जनवरी 2023 से यूरो इसकी मुद्रा है। इससे पहले यहां पर कुना, क्रोएशियन कुना इनकी मुद्रा थी, बाद में 1 जनवरी 2023 से क्रोएशिया ने यूरो मुद्रा को अपना लिया है। कैपिटल है इसकी ज़गरेब, और ये एक बाल्कन नेशन है या बाल्कन देश है, बाल्कन नेशन है। आगे चलते हैं। 2024 में पूर्वोत्तर भारत के मूल निवासी ब्रू समुदाय ने पहली बार त्रिपुरा के लोकसभा चुनावों में मतदान किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इससे पहले मैंने एक और कवर की थी अंडमान एंड निकोबार की। अंडमान एंड निकोबार की जनजाति ने भी पहली बार इस बार लोकसभा के चुनाव में मतदान किया और ये दूसरी न्यूज आई है, तो दोनों आपको याद रखने हैं। पहले ब्रू के बारे में बात कर लेते हैं, फिर उसको रिवाइज करा दूंगा। मैं पहली बार इसमें मतदान किया। मुख्य रूप से कहां पर मिलती है ये? त्रिपुरा में, मिजोरम में और असम में रहने वाले इन ब्रू समुदायों को विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप का दर्जा प्राप्त है। देखिए पीवीटीजी क्या होते हैं, आपको पता है जो जनजातियां होती हैं वो वैसे ही बहुत पिछड़ी हुई जनजाति, पिछड़े हुए माने जाते हैं, समाज की मुख्य धारा से कटे हुए माने जाते हैं। पीवीटीजी वो होते हैं जो उसमें भी बहुत पिछड़े हुए हैं। इसके लिए कुछ कैटेगरीज हैं, जैसे मैं आपको बताता हूं क्या क्या क्राइटेरिया होते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप बहुत पुरानी पद्धति से कृषि कर रहे होते हैं, प्रिमिटिव लेवल ऑफ एग्रीकल्चर, आपका जो जीविकोपार्जन है वो बहुत मिनिमम है, मतलब आप जंगल के उत्पादों से अपना जीविका चलाते हैं। इसके अलावा लो लेवल ऑफ एजुकेशन है, या फिर आपकी जो पॉपुलेशन है वो या तो रुक गई है या लगातार घट रही है, उनको माना जाता है पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स में। ऐसी जनजातियां जो इन क्राइटेरिया को फुलफिल करती हैं। भारत में अभी तक भारत सरकार द्वारा या जनजातीय मंत्रालय द्वारा 75 जनजातियों को पीवीटीजी का दर्जा दिया गया है, यानी बहुत कमजोर रूप से जनजाति का दर्जा दिया गया है, और सबसे ज्यादा इसमें उड़ीसा में स्थित है। ठीक है, उड़ीसा में सबसे ज्यादा पीवीटीजी मौजूद है। अब बात करें अगर अंडमान निकोबार की, तो अंडमान निकोबार आपने देखा होगा, north Andaman, middle Andaman, south Andaman, ठीक है, इस तरीके से पूरा बटा हुआ है। और जो निकोबार है आपका, car Nicobar, little Nicobar, great Nicobar. तो जो ग्रेट निकोबार है, ग्रेट निकोबार में एक जनजाति पाई जाती है शॉम्पेन। ठीक है, तो ये जो शॉम्पेन जनजाति है इसने भी पहली बार भारत के इलेक्शन में इस बार वोट किया है। तो ग्रेट निकोबार में पाई जाने वाली जनजाति शॉम्पेन, इसने पहली बार जनरल इलेक्शन में वोट किया है, ये भी आपको याद रखना है। तो ये दो जरूर याद रखिएगा, ब्रू समुदाय और शॉम्पेन। भारत कोच्चि में छियालीसवीं अंटार्कटिक संधि परामर्शदात्री बैठक, ठीक है, यानी अंटार्कटिक ट्रीटी कंसल्टेटिव मीटिंग कर रहा है, इसका छियालीसवां एडिशन है। और इसके अलावा दो मीटिंग्स एक साथ हो रही हैं, छियालीसवीं ये वाली मीटिंग है और छब्बीसवीं मीटिंग हो रही है committee for the environment protection CEP 26, इसकी मेजबानी करेगा भारत में। कहां पर हो रही है? कोच्चि में यह मीटिंग हो रही है। अगर बात करें अंटार्कटिक संधि की, उन्नीस सौ उनसठ में अधिनियमित और 1961 में लागू अंटार्कटिक संधि अंटार्कटिका को शांति, वैज्ञानिक सहयोग और पर्यावरण संरक्षण के लिए समर्पित क्षेत्र के रूप में नामित करती है। देखिए अंटार्कटिका जो है वो किसी भी कंट्री के आधिपत्य में नहीं है, ठीक है, कोई कंट्री इसके ऊपर ओनरशिप अपनी जाहिर नहीं करती, इसीलिए अंटार्कटिका को एक चीज और बोला जाता है कॉन्टिनेंट ऑफ साइंस, ठीक है, क्योंकि यहां पर लगातार आप देखेंगे प्रयोग वगैरह चलते रहते हैं, इसलिए इसको विज्ञान का महाद्वीप भी बोला जाता है। और उन्नीस सौ उनसठ में यह ट्रीटी बनी थी और 1961 से लागू है। और इसमें देखिए भारत के भी अंटार्कटिक वाले क्षेत्र में दो रिसर्च स्टेशन है, एक है आपका मैत्री जो भारत ने उन्नीस सौ नवासी में बनाया था, दूसरा है भारती जो 2012 में बनाया था। तो हमने दोनों को कवर कर लिए। आर्कटिक में आपका क्या है? हिमाद्री, जो 2008 में बना था, और अंटार्कटिका में कौन सा है? मैत्री और भारती। इसके अलावा देखिए अंटार्कटिका का, यहां से आप पढ़ सकते हैं इस ट्रीटी के मेन पॉइंट क्या है। अंटार्कटिका में अभी एक ज्वालामुखी बहुत चर्चा में था, नाम है माउंट इरेबस, ठीक है, जो रॉस आइलैंड है वहां पर यह मौजूद है। माउंट इरेबस में अभी गोल्ड डस्ट या सोने की धूल निकल रही थी, जिसकी वजह से यह चर्चा में था। और सोने की धूल की कीमत छह हजार रुपए या छह हजार डॉलर प्रतिदिन थी। भारतीय करेंसी में लगभग पांच लाख रुपए की धूल उससे निकल रही थी। तो माउंट इरेबस आप याद रखिएगा, ये आपका अंटार्कटिक में ही मौजूद है। अंटार्कटिक में भारत के रिसर्च स्टेशन भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो मीटिंग आपकी कोच्चि में आयोजित की जाएगी।
भारतीय सेना और पुनीत बालन ग्रुप द्वारा संयुक्त रूप से विकसित संविधान पार्क का सोमवार को पुणे में उद्घाटन किया गया। तो आपका constitution park जो हमारी संविधान की हिस्ट्री रही है उसको इस पार्क में दिखाया जाएगा। तो भारतीय सेना और पुनीत बालन ग्रुप ने इसको जॉइंटली डेवलप किया है, ये आपका पॉइंट है। तो याद रखिएगा कहां पर है, पुणे में। भारत सरकार ने 2025 से 2030 तक 1500 बांग्लादेशी अधिकारियों को प्रशिक्षण देने के लिए समझौता ज्ञापन यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग MOU को नवीनीकृत करने के लिए बांग्लादेश सरकार के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हम दोनों के बीच में पहले भी इस तरीके का एक टाई अप था, उसको इस बार रिन्यू किया गया है और इस रिन्यूअल एग्रीमेंट के द्वारा हम 1500 बांग्लादेशी अधिकारियों को ट्रेन करने की कोशिश करेंगे। चीन अपने अंतरिक्ष अन्वेषण में एक महत्वपूर्ण प्रगति को चिन्हित करते हुए चंद्रमा की यात्रा पर Chang'e 6 लॉन्च करने के लिए तैयार है। तो चीन का देखिए नया मिशन तैयार है Chang'e 6। तो देखिए Chang'e 6 इंपॉर्टेंट क्यों है? चंद्रमा जो है, चंद्रमा का पृथ्वी से मान लीजिए अर्थ है केवल एक ही फेस हमें दिखाई देता है क्योंकि ये टाइडली लॉक्ड है। ठीक है, टाइडली लॉक्ड इसका मतलब क्या होता है, पृथ्वी और चंद्रमा दोनों एक ही गति से रोटेट करते हैं। इसका अर्थ होता है जब आप एक गति से रोटेट करेंगे तो हमें चंद्रमा का कभी भी दूसरा फेस नहीं दिखता, ये वाला फेस हमें कभी दिखता ही नहीं है जिसको आप डार्क फेस बोलते हो। ठीक है, यानी ये पृथ्वी से कभी आपको दिखाई नहीं देता। इसीलिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है, जो Chang'e 6 Mission है ये चंद्रमा के इसी हिस्से पर उतरेगा और यहां से ये सैंपल कलेक्ट करके वापस पृथ्वी पर लाएगा। ठीक है, तो फार एंड इसको बोला जाता है, सुदूर क्षेत्र चंद्रमा का इसको बोला जाता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके अलावा बात करें एक चीज इसमें इंपॉर्टेंट और क्यों है, पाकिस्तान का भी इसमें टाई अप है और कहीं ना कहीं पाकिस्तान भी अपना स्पेस एक्सप्लोरेशन चाइना की हेल्प से बढ़ा रहा है। मैंने नीचे डाला है। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा के सुदूर हिस्से, जो मैंने आपको बताया फार एंड, जहां पर हम नहीं पहुंच सकते हैं, मिट्टी और चट्टान के नमूने इकट्ठा करना है, जिससे प्रारंभिक विकास और आंतरिक सौर मंडल में महत्वपूर्ण अंतर्दृष्टि प्रदान की जा सके। इसके अलावा देखेंगे पाकिस्तान चीन के Chang'e 6 जांच पर सवार होकर अपना पहला चंद्र मिशन, जिसका नाम क्या है, आइस क्यूब क्यू या सॉरी आई क्यूब क्यू, इसको लॉन्च करने के लिए तैयार है। तो हमें याद रखना है आई क्यूब क्यू किसका है, ये इसी मिशन के साथ जाएगा पाकिस्तान का, जो चंद्रमा की सतह की कुछ तस्वीरें खींचेगा। ऑनबोर्ड कैमरा आप इसे समझ सकते हैं। मोदी एंटरप्राइजेस के के मोदी ग्रुप की चेयरपर्सन और प्रबंध निदेशक डॉक्टर बीना मोदी को भारत के सम्मानित उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी या कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए सम्मानित किया है। देखिए जो कंपनीज एक्ट 2013 आया था उसमें कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्रोविजन किया गया था कि जो कॉरपोरेट सेक्टर होता है वो कहीं ना कहीं पब्लिक से ही अपनी पूंजी इकट्ठा करता है, तो उसे कहीं ना कहीं पब्लिक को ये पूंजी वापस करनी चाहिए, यानी मैं मॉनेटरी बेनिफिट्स में नहीं होता, इसमें क्या होता है, जैसे आप एजुकेशन के क्षेत्र में इन्वेस्ट कर दें, आप शिक्षा के क्षेत्र में इन्वेस्ट कर दें, आप पर्यावरण के क्षेत्र में इन्वेस्ट कर दें, तो एक तरह से वो अपना सामाजिक दायित्व निभाते हैं, क्योंकि वो जो पैसा कमाते हैं वो पब्लिक के कंजम्पशन से ही पैसा कमाते हैं। तो इसी तरीके से एक ये आप कह सकते हो कंपनीज एक्ट में ये पब्लिक को गिविंग बैक टू सोसाइटी या समाज को कुछ चीज वापस करने का एक इनिशिएटिव है। तो इसमें बीना मोदी जी को अवार्ड मिला है। विश्व टूना दिवस, टूना एक बहुत फेमस मछली है, इसकी संरक्षण के लिए यह दिवस 2 मई को मनाया जाता है। टूना संरक्षण के महत्वपूर्ण महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिन समर्पित होता है। तो इसमें देखिए काफी ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं इस मछली में, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आपका ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स वगैरह होते हैं वो इसमें हमें मिलते हैं। पंडित राजेंद्र गंगानी को लच्छू महाराज अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है। वैसे तो देखिए अभी दस दो हज़ार पंद्रह से 2024 तक सभी की घोषणा की गई थी, इसमें सायरा बानो, हेमा मालिनी जी को भी मिला है, लेकिन हमें 2024 का याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। पंडित राजेंद्र गंगानी को मिला है और ये कथक डांसर है, ठीक है, कथक डांसर है। कथक उत्तर प्रदेश का एक क्लासिकल डांस है। भारत में टोटल 8 क्लासिकल डांस है, उत्तर प्रदेश का ये एकमात्र है। भारत में पहला मई दिवस यानी मजदूर दिवस आपका जो 1 मई को मनाया जाता है, 1923 में लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान द्वारा चेन्नई, उस समय मद्रास इसका नाम था, मनाया गया था। तो पहला कब मनाया था? 1923 में। इसके अलावा देखिए यूनाइटेड नेशंस या संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था है ILO, international labour labour organisation, इसके बारे में कुछ देखते हैं। यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है जो दुनिया भर की श्रम परिस्थितियों और जीवन स्तर में सुधार के लिए समर्पित है। 1919 में जब वर्साय की संधि हुई थी प्रथम विश्व युद्ध के बाद, उस, उसके बाद इसको संयुक्त राष्ट्र की एक अटैच्ड ऑफिस के रूप में या संबंध एजेंसी के रूप में बनाया गया था। बाद में 1946 में इसको, आपको पता है 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई थी, उसके बाद 1946 में इसको पहली संबंध विशेष एजेंसी या स्पेशलाइज्ड एजेंसी इसको बना दिया गया है। और एक चीज बहुत फैक्ट इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसको शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी दिया जा चुका है। ये आप याद रखिएगा, ये हो सकता है आपसे पूछ ले कि आईएलओ को नोबेल पुरस्कार कब मिला है, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में मिला है। एक ये जीआई टैग चर्चा में है। हाल ही में पेटेंट डिजाइन और ट्रेडमार्क महानियंत्रक, जिसको controller general of patent trademark and design बोला जाता है, गुजरात के कच्छ से आने वाले कच्छ अजरक के पारंपरिक कारीगरों को भौगोलिक संकेतक प्रमाण पत्र प्रदान किया है। तो देखिए जो गुजरात का कच्छ जिला है वहां पर एक गांव है अजरखपुर, ठीक है, अजरखपुर जो गांव है वहां पर ये ब्लॉक पेंटिंग की जाती है, ठीक है, इसको ब्लॉक पेंटिंग बोलते हैं। ब्लॉक पेंटिंग मतलब देखिए लकड़ी के कुछ वुड्स के ब्लॉक होते हैं, उसमें रंगाई करी जाती है, उसकी हेल्प से, मतलब आपने देखा होगा डाई वगैरह होती है, उन लकड़ी के गुटकों को डाई में डुबोया जाता है, फिर उसको उठाकर कपड़े पर या जो आपका क्लोथ आता है आपके पास उसके ऊपर पेंट इसको किया जाता है, फिर इस तरीके का देखिए कुछ ये पेंटिंग निकल कर आती है कपड़े पर, ठीक है। तो ब्लॉक पेंटिंग की एक आर्ट है और इसको अभी जीआई टैग मिला है। कहां पर है? गुजरात के कच्छ जिले के अजरकपुर गांव के कारीगरों को ये मिला है। इसके अलावा देखिए कुछ और अभी जीआई टैग जो चर्चा में है, एक तो उत्तर प्रदेश का ही है काठिया वीट या काठिया गेहूं, ये बुंदेलखंड का एक गेहूं है, इसको अभी जीआई टैग मिला है। उत्तर प्रदेश की तिरंगी तिरंगा बर्फी, तिरंगा बर्फी जो वाराणसी की है इसको मिला है। और वाराणसी की जो ढलुआ आर्ट है या मेटल कास्टिंग है उसको भी दिया गया है। ढलुआ धातु शिल्प जिसको बोला जाता है उसको भी जीआई टैग मिला है। इसके अलावा उड़ीसा की है रूपा ताराकशी, रूपा ताराकशी ये उड़ीसा की है, इसको भी अभी जीआई टैग मिला है, इसको भी याद रखिएगा। भारत ने प्रोजेक्ट ईशान के तहत पूरे देश में फैले अपने चार हवाई क्षेत्रों, माफ कीजिए, चार हवाई क्षेत्रों को एक में एकत्रित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो देखिए प्रोजेक्ट ईशान एक्चुअल में क्या है, जो हमारा अभी फ्लाइंग जोन्स हैं इंडिया में टोटल चार फ्लाइंग जोन्स हैं, दिल्ली है, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई। इन चारों को अब एकीकृत या इंटीग्रेट करने की पहल भारत के जो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री है, उड्डयन मंत्रालय है, उसके द्वारा शुरू किया गया है। और प्रोजेक्ट को क्या नाम दिया गया है, प्रोजेक्ट ईशान। और इसका जो हेड हेडक्वार्टर बनाने की बात की जा रही है वो नागपुर से। इस इंटीग्रेटेड कमांड को हम नागपुर में एस्टेब्लिश करेंगे। इसके बारे में थोड़ा सा मैंने डाला है, इसकी फुल फॉर्म वगैरह क्या है। तो प्रोजेक्ट ईशान के बारे में, Indian single sky harmonised air traffic management, यानी देखिए हार्मोनाइज्ड मतलब जो अभी चार अलग अलग क्षेत्र हैं उसके बीच में समन्वय कैसे बैठाया जाए उसके लिए पूरी ये पहल है। तो प्रोजेक्ट ईशान आप याद रखिएगा, सबसे पहले तो एयरक्राफ्ट या हवाई क्षेत्र से संबंधित है। इस पहल का उद्देश्य हवाई यातायात प्रबंधन को सुव्यवस्थित और बढ़ाना है। वर्तमान में भारतीय हवाई क्षेत्र को मुंबई, कोलकाता, दिल्ली और चेन्नई में चार उड़ान सूचना क्षेत्रों में विभाजित किया गया है और इसके अलावा एक गुवाहाटी में उप एफआईआर प्रत्येक को अलग से प्रबंधित अभी किया जाता है। चारों को या पांचों को हम कह सकते हैं सेपरेट रूप से अभी आप मैनेज करते हैं, लेकिन जब ये आपका इंटीग्रेटेड ऑफिस बन जाएगा तो आप एक ही जगह से इन सबको कमांड कर पाएंगे और बेहतर सामंजस्य चारों क्षेत्रों के बीच में होगा। तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल की एक पहल, ये भी इंपॉर्टेंट है। चीन अपने तीसरे और सबसे उन्नत विमान वाहक पोत यानी एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका नाम है फुजियान, इसका समुद्री परीक्षण इन्होंने शुरू कर दिया। तो आपसे पूछेगा अगर फुजियान किस देश का विमान वाहक पोत है तो ये चाइना का। ठीक है, तो यही आज के सारे करंट अफेयर्स थे। आई होप आपको सेशन अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.